दोस्तों india's best dancer season 4 का आज का एपिसोड टेलीकास्ट हो चुका है और आज जिस लेवल का परफॉर्मेंस देखने को मिला वो आपके रोंगटे खड़े कर देगा, क्योंकि भैया इस वीकेंड पर शो में डबल इविक्शन होने वाला है, तो हर एक कंटेस्टेंट इस वीक अच्छा से अच्छा परफॉर्मेंस देना चाहता है और अगर एक भी परफॉर्मेंस खराब होता है और जजेस उस कंटेस्टेंट को कम स्कोर देते हैं तो वो कंटेस्टेंट बॉटम में चला जाएगा। और आज के एपिसोड में जितने भी परफॉर्मेंस हुए हैं उसको देखकर साफ साफ पता चल रहा था कि कंटेस्टेंट के ऊपर एलिमिनेशन का बहुत ज़्यादा प्रेशर है। वैसे आपको बता दूं कि आज और कल के एपिसोड में जजेस कंटेस्टेंट को जो स्कोर देंगे वो एलिमिनेशन अनाउंस का टाइम बहुत मायने रखेगा। तो वहीं आज india's best dancer season 4 में कंटेस्टेंट ने अपनी तरफ से बेस्ट परफॉर्मेंस दिए हैं, लेकिन जजेस के तरफ से स्कोर में कटौती देखने को मिला। तो चलिए जानते हैं कि आखिर india's best dancer season 4 के आज के अपने स्पेशल एपिसोड में किस किस कंटेस्टेंट ने परफॉर्मेंस दिया है और किसको कितना जजेस स्कोर मिला। जी हाँ, निप्पो को कितना स्कोर मिला है, अर्जुन का परफॉर्मेंस कैसा हुआ है, क्या स्टीव ने अपने परफॉर्मेंस से जजेस का दिल जीता या नहीं, सब कुछ जानेंगे आगे की वीडियो में। बस आप सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखना और कमेंट करके ये बताना कि आज के एपिसोड में कौन से कंटेस्टेंट का परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा अच्छा हुआ है। देखो भैया, india's best dancer season 4 में सबसे पहले परफॉर्मेंस देने आए रोहन और आकाश की जोड़ी और इनका परफॉर्मेंस आज बहुत ही अच्छा हुआ है, लेकिन इन्होंने परफॉर्मेंस में जो प्रॉप यूज किया था वो सही ढंग से एग्जीक्यूट नहीं हो पाया, इसलिए शो के जजेस ने रोहन को आज 26 स्कोर दिया। तो वहीं अगला परफॉर्मेंस हुआ अर्जुन और पंकज का और आज अर्जुन ने अपने परफॉर्मेंस से जजेस को रुला दिया। जी हाँ, अर्जुन ने आज जो कॉन्सेप्ट लिया था वो बहुत ही कमाल का था और इस परफॉर्मेंस पर जजेस ने 29 स्कोर दिया। तो उसके बाद अगला परफॉर्मेंस हुआ निखिल और आशुतोष की जोड़ी का। वैसे इनका परफॉर्मेंस माइंड ब्लोइंग हुआ है और इनके परफॉर्मेंस में अच्छे मूव्स थे और इन्होंने जो कॉन्सेप्ट और प्रॉप यूज किया था वो बेहद ही शानदार था और इस परफॉर्मेंस पर शो के जजेस ने 30 स्कोर दिया। तो वहीं अगला परफॉर्मेंस हुआ वैष्णवी और शिवांशु की जोड़ी का। जी हाँ भैया, वैष्णवी ने आज तहलका मचा दिया। मतलब पिछले वीक से Vaishnavi day by day performance में इंप्रूवमेंट कर रही हैं, तभी तो आज वैष्णवी ने जिस लेवल का परफॉर्मेंस दिया है उसको देखने के बाद माइंड ब्लोन हो जाएगा। मतलब वैष्णवी का जो परफॉर्मेंस हुआ है वो बहुत ही गजब का हुआ है, जिसके बाद शो के जजेस ने वैष्णवी और शिवांशु की जोड़ी को 30 स्कोर दिया है। तो वहीं अगला परफॉर्मेंस हुआ स्टीव और रक्तिम का। जी हाँ, आप स्टीव का परफॉर्मेंस आज स्किप कर ही नहीं पाओगे क्योंकि स्टीव ने आज बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है। और सबसे खास बात इस परफॉर्मेंस की ये है कि स्टीव और रक्तिम की जो एनर्जी है वो लाजवाब था और इस परफॉर्मेंस पर शो के जजेस ने 30 स्कोर दिया। तो वहीं अगला परफॉर्मेंस हुआ निप्पो और वर्तिका का। भाई सच बताऊं तो मैंने खुद निप्पो का आज का परफॉर्मेंस दो बार देखा। मतलब गली बॉय गाने पर ऐसा परफॉर्मेंस देना इम्पॉसिबल था, लेकिन निप्पो और वर्तिका ने आज वो पॉसिबल करके दिखाया। आप एक बार ये परफॉर्मेंस देख लो, आप बार बार ये परफॉर्मेंस देखना चाहोगे, इतना शानदार परफॉर्मेंस हुआ है। और ये परफॉर्मेंस के बाद जजेस भी शौक हो गए थे और शो के जजेस ने निप्पो और वर्तिका की जोड़ी को इस परफॉर्मेंस पर 30 स्कोर दिया। तो कुल मिलाकर आज का एपिसोड बेहद ही शानदार हुआ। अब कल के एपिसोड में उर्फी जावेद शो में नजर आने वाली हैं और कल नेक्शन, अकीना और बाकी कंटेस्टेंट परफॉर्मेंस देंगे। अब आप बताओ आज आपको किसका परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा पसंद आया, आप कमेंट करके अपनी राय जरूर देना और हाँ, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय।